Hello friends, welcome to my channel Visa Quest.
आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि Cheapest ticket हमें India के लिए यूके से कौन से कौन से महीने में मिल सकती है और हमें उसे कब बुक कर लेना चाहिए। तो चलते हैं, वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमने ये गूगल क्रोम खोल लिया है। अब हम इसमें लिखेंगे cheapest tickets to India from UK. आप tickets to London to Mumbai भी लिख सकते हैं, आपको जहाँ भी जाना है वहाँ का डेस्टिनेशन। तो ये आ चुका है और सबसे पहला हमारा आ जाएगा स्काई स्कैनर। मैं इसी को यूज़ करती हूँ। तो अब यहाँ पे हम सबसे पहले तो वन वे देख लेंगे, क्योंकि कभी-कभी वन वे बहुत ही सस्ती मिल जाती है, जबकि अभी वो अगस्त एंडिंग से लेके ट्वेंटी फोर सितंबर तक बहुत ही चीप रेंज में थी, जिसकी one thirty six पर पर्सन एडल्ट के लिए ये इकोनॉमी फेयर था सिंगल का। तो सोचिए अगर आप आ जाने की टिकट बुक करते हो तो आपको कितनी सस्ती मिलेगी। तो देखिए अभी मैंने सर्च किया है ये, तो हमें आ रहा है फाइव फोर्टी वन, वर्जिन अटलांटिक की तरफ से आ रहा है। Then four fifty one, चार सौ पचास, इक्यावन, एयर India, ये सब डायरेक्ट फ़्लाइट है। और अगर आप वाया जाना चाहते हैं तो आपको टू फोर्टी सेवन तक यहाँ पे मिल सकती है। तो अभी हम रिटर्न का भी देख लेते हैं, लंदन हेथ्रो टू मुंबई। मैंने ये अक्टूबर का चेक किया है, अभी डाल देते हैं इसमें। तो देखिए प्राइस रिफाइन हो रहे हैं, आपको पाँच सौ थर्टी सेवन तक बेस्ट प्राइस मिलेगी जो चीपेस्ट है और डायरेक्ट फ़्लाइट है। वर्जिन अटलांटिक का छः सौ छब्बीस दिखा रहा है और एयर India की पाँच सौ साठ। शो मोर फ्लाइट में आप क्लिक करेंगे तो आपको और भी फ़्लाइट दिखाएंगे, जैसे कि ब्रिटिश की फाइव सेवेंटी फाइव दिखा रहा है ये अक्टूबर के लिए।
अब मैं आपको एक दूसरा महीना दिखा देती हूँ, जैसे कि हम जनवरी में, जनवरी फरवरी से ज़्यादातर इंडियन मुंबई जाते हैं। यहाँ से यूके से, बिकॉज़ फरवरी और मार्च में शादियों का सीज़न होता है। तो हम एक बार जनवरी की देख लेते हैं कि जनवरी की क्या टिकट्स है। बेसिकली हम चार तारीख के बाद का ही देखेंगे क्योंकि थर्टी फ़र्स्ट और न्यू ईयर, फ़र्स्ट जनवरी का न्यू ईयर्स होता है, तो तब तक तो वो महँगी ही रहेगी। मैंने यहाँ पे चार तारीख की डाल दी है और तीन फरवरी का रिटर्न कर लिया है। तो यहाँ पे विस्तारा की भी फ़्लाइट आ चुकी है। आपको वाया होके पाँच सौ छः तक होगी और बेस्ट आपको पाँच सौ अट्ठाईस तक डायरेक्ट फ़्लाइट मिल जाएगी जनवरी में। यही जनवरी की मैंने जब अभी सितंबर में, सितंबर फ़र्स्ट वीक में मैंने जब यहाँ सिंगल के लिए सर्च किया था तो मुझे one sixty three पर पर्सन सिंगल बताई थी, मतलब कि तीन सौ में। अभी जनवरी नज़दीक आ रहा है इसलिए प्राइस ऑलरेडी बढ़ चुकी है। आप जितना नज़दीक जाके सर्च करेंगे उतनी वो बढ़ी हुई होगी। आप अगर छः सात महीने का गैप लेके चलते हैं। अभी देखिए सिंगल, जैसे मैंने आपको बताया था सिंगल तीन सौ बीस की है। अगर आप वाया होके जाना चाहते हैं, जैसे कि लॉन्ग हवर है, तो वन थर्टी सिक्स पर पर्सन पर रही है यहाँ पे, और सिंगल तीन सौ बीस की है। बाकी आप जब भी अगर आपके पास टाइम ही है, टाइम है और आप जब भी Cheap ticket हो तब वापस यूके आना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा।
अब हम रिटर्न देख लेते हैं एक बार। मैं आपको एक बार जुलाई की दिखा देती हूँ जो हॉलीडेज़ की होती है। लास्ट टाइम जब हम गए थे हमने मार्च में बुक किए थे, जबकि फरवरी में मुझे डायरेक्ट फ़्लाइट 600 पाउंड की दिखा रहा था जुलाई के लिए, जून एंडिंग के लिए। तो हमने तब नहीं बुक की और जब हमने अप्रैल में बुक की तो हमें 600 पाउंड वाया से देना पड़ा, ना कि डायरेक्ट फ़्लाइट, क्योंकि तब डायरेक्ट फ़्लाइट 900 के रेंज में जा चुकी थी। और अभी देखिए ये जुलाई के लिए, तेरह जुलाई के लिए ये फ़्लाइट की टिकट है 440 डायरेक्ट, जो कि मेरे ख्याल से बेस्ट है अगर कोई जाना चाहता है अगले साल यूके हॉलीडे पीरियड में, क्योंकि जो बच्चों की छुट्टियाँ मेन होती है तो ये पाँच छः महीने पहले बुकिंग करना बहुत ही अच्छा होता है अगर आपको पता है कि आप जाने वाले हैं। बाकी इमरजेंसी का तो आपको पता ही है, जो रेट होगा वो देखे जाना पड़ेगा, लेकिन अगर आपके पास टाइम है और आपका प्लान फिक्स है तो आप इस तरह से बुकिंग कर सकते हैं।